हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आपके अपने यूट्यूब चैनल R K Yojana पर। दोस्तों एक बार फिर आपके सामने एक और नई महत्वपूर्ण जानकारी लेकर हाजिर हुए हैं। जैसे कि आप सभी जानते हैं, उत्तर प्रदेश में तिरपन हज़ार पदों पर anganwadi bharti निकाली गई थी। दोस्तों यह भर्ती बीच में ही रुकी हुई थी और आपने काफ़ी वीडियो में, काफ़ी न्यूज़ चैनल पर आपने देखा होगा, पढ़ा होगा कि जो यह भर्ती है वह रद्द हो गई है। लेकिन दोस्तों हमने आपको पहले भी बताया था कि यह भर्ती रद्द हो सकती है और नहीं भी हो सकती है। इसके बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता, ऐसी जानकारी हमने अपनी वीडियो में आपको पहले दी थी। दोस्तों हम आपको बता दें कि यह भर्ती रद्द नहीं हुई है। रद्द होने का इसका कोई भी नोटिफिकेशन अभी सामने नहीं आया है, इसलिए दोस्तों घबराइए नहीं, यह भर्ती रद्द नहीं हुई है। दोस्तों आज हम आपको लाइव दिखाने वाले हैं कि यह भर्ती रद्द नहीं हुई है। साथ ही दोस्तों अगर आपको लगता है कि यह जानकारी फेक है तो आप भी अपने मोबाइल फ़ोन से जान सकते हैं कि यह भर्ती रद्द नहीं हुई है और आपको हम जो दिखाने वाले हैं वह बिल्कुल रियल जानकारी देने वाले हैं। वह आप अपने फ़ोन से कैसे देख सकते हैं दोस्तों, यह हम आपको ऑनलाइन दिखाने वाले हैं इस वीडियो के माध्यम से। साथ ही दोस्तों आपको बताना चाहेंगे कि कुछ ज़िलों में ऑनलाइन आवेदन की जो प्रक्रिया है anganwadi bharti की, वह शुरू हो चुकी है। दोस्तों जो हम आपको यह जानकारी दे रहे हैं यह एक 101% रियल जानकारी है। किस ज़िले में ऑनलाइन आवेदन की जो प्रक्रिया है वह चल रही है, दोस्तों इसका नोटिफिकेशन कब जारी हुआ है, इसकी अंतिम तिथि क्या है, सभी डिटेल वाइज जानकारी हम आपको यहाँ पर देने वाले हैं। अगर आप भी जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं और रियल जानकारी लेना चाहते हैं तो वीडियो को दोस्तों आप लास्ट तक वॉच करिएगा, क्योंकि यहाँ पर हम आपको सिद्ध करके दिखाने वाले हैं कि यह जानकारी सही और बिल्कुल सटीक जानकारी है, कोई भी इसमें फेक जानकारी नहीं है। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए हुए आपको लेकर चलते हैं गूगल क्रोम ब्राउज़र पर। सबसे पहले दोस्तों आपको अपने फ़ोन का गूगल क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है।
दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले हमारा आपसे छोटा सा निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेगा, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करिएगा, जिससे हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय समय से मिलता रहे और आप हमारी दी हुई जानकारियों का लाभ उठाते रहें। दोस्तों, यदि आप आपको हमारी दी हुई जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। साथ ही दोस्तों, आपको बताना चाहेंगे कि कुछ व्यक्तियों के, कुछ आवेदकों के यहाँ पर जो फार्म है वह सरकार द्वारा रिजेक्ट किए जाएंगे। और रही मेरिट लिस्ट की बात, दोस्तों मेरिट लिस्ट कब तक आ सकती है उसके बारे में भी आपको जानकारी देने वाले हैं। दोस्तों, आपको बताना चाहेंगे कि इस चैनल के माध्यम से आपको संपूर्ण और सटीक जानकारी दी जाती है, कोई भी फेक जानकारी आपको यहाँ पर नहीं दी जाएगी। तो दोस्तों, सबसे पहले अपने फ़ोन का गूगल क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है और दोस्तों उसमें आपको सर्च करना होगा बाल विकास, बाल विकास। जैसे ही दोस्तों आप ये सर्च कर लेंगे तो आपके सामने एक इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। आपको यहाँ पर ये लिखा मिलेगा बाल विकास। ये इसकी दोस्तों आंगनबाड़ी की ऑफिशियल वेबसाइट है। इस वेबसाइट पर दोस्तों आपको सबसे पहले क्लिक करना होगा। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं बाल विकास सेवा एवं पुष्टि विभाग उत्तर प्रदेश सरकार। ठीक है दोस्तों, उसके बाद आपने यहाँ पर ये देख सकते हैं about us, scheme, act and rules, contacts, contact and recruitment. तो दोस्तों आप ये भी पढ़ सकते हैं नोटिफिकेशन, आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री, मिनी आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री एवं सहायिका के मानदेय पर संविदा आधारित नियुक्ति हेतु आवेदन पत्र। ठीक है दोस्तों, तो आपने करना क्या है, आपने रिक्रूटमेंट पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे दोस्तों, आपके सामने ये है चार ऑप्शन आपके सामने आ जाएंगे। तो दोस्तों आपको इस पर क्लिक करना है, application form for anganwadi worker, mini anganwadi worker and anganwadi helper. चल चलिए दोस्तों क्लिक कर देते हैं। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने फिर से इस तरह का इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा। ये आप देख रहे हैं। और आप ये देख सकते हैं application form for recruitment of anganwadi worker, mini anganwadi worker और anganwadi हेल्पर। साथ ही दोस्तों आप ये देख लीजिए important instruction to fill online form form, यानी कि दोस्तों ऑनलाइन आवेदन प्रपत्र भरने के बारे में महत्वपूर्ण संदेश। अब दोस्तों हम आपको क्यों बता रहे हैं, आप ये अच्छे से अभी जान लिए जान सकेंगे। दोस्तों आवेदकों का सुझाव, आवेदकों का सुझाव दिया जाता है कि आवेदन प्रपत्र भरने से पूर्व अनुदेशों का ध्यान से पढ़ें। दोस्तों दूसरा आप ये देख रहे हैं आवेदकों द्वारा विभागीय वेबसाइट यानी कि इस वेबसाइट पर ऑनलाइन आवेदन किया जाएगा। इस अतिरिक्त अन्य किसी माध्यम से प्रसारित आवेदन स्वीकार नहीं किए जाएंगे। वेबसाइट उपलब्ध है। आवेदक का कोई भी प्रविष्ट करना अथवा विकल्पों का चुनाव करने से पूर्व निर्देशकों का ध्यानपूर्वक पढ़ लेना चाहिए। ऑनलाइन आवेदन भरते समय आवेदकों को सभी आवश्यक विवरण भरना अनिवार्य है। दोस्तों अनिवार्य विवरणों को क्षेत्रों को तारीखांत चिन्ह अंकित किया जाता है। अब दोस्तों दूसरा है आवेदन करने की प्रक्रिया पूर्णित निःशुल्क है, इसका कोई भी फॉर्म भरने का कोई भी चार्ज नहीं हो, होगा। तो दोस्तों तीसरा पॉइंट यानी कि चौथा पॉइंट आपका ये है, चयन की कार्रवाई जनपद स्तर संपादित जानी, अतः किसी भी शंका समाधान हेतु जिलाधिकारी कार्यक्रम अधिकारी से समाधान कर सकते हैं। अब दोस्तों जो ये पॉइंट है ये ध्यान से सुनिएगा। ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भरते समय सभी प्रविष्टियों हिंदी एवं नंबर को अंग्रेजी भाषा में भरा जाएगा। प्रविष्टियाँ भरने में विशेष सुधारक यानी कि दोस्तों सुधारक ये टैग ये, ये सारे ऑप्शन है ना दोस्तों इत्यादि का प्रयोग नहीं किया जाएगा। लेकिन कुछ अभ्यर्थी हैं ऐसे हैं जिन्होंने अपना फॉर्म भरते समय इनका उपयोग किया है और जिन व्यक्तियों ने इनका उपयोग किया है उनका फॉर्म जो है वह रिजेक्ट किया जाएगा, उनका फॉर्म कोई मान्य नहीं होगा। तो दोस्तों यही कारण है सरकार द्वारा रिजेक्ट किए जाएंगे इन व्यक्तियों के फॉर्म जिन्होंने ये गलतियां की हुई है। अगर दोस्तों किसी भी जानकारी में भरने से पहले आपने ये निर्देश नहीं पढ़े हैं और जैसे कि आपका पंजीकरण संख्या आपकी गलत हो गई है, जन्मतिथि या फिर आधार कार्ड नंबर, आईडी इत्यादि गलत है, तो फिर भी आपका फॉर्म जो है वह निरस्त कर दिया जाएगा। अब दोस्तों आपको ये पहली जानकारी मिल गई कि किस कारण वजह से आपके जो फॉर्म है वह निरस्त किए जाएंगे, माननीय नहीं होंगे। अब दोस्तों आपको इस प्रकार नीचे आ जाना है और आप दोस्तों यहाँ पर देख सकेंगे ये किसी भी प्रश्न या सहायता के लिए आप संपर्क कर सकते हैं। ये टोल फ्री नंबर है दोस्तों, ईमेल आईडी से भी आप संपर्क कर सकते हैं। अब दोस्तों, आवेदक द्वारा उपभोक्ता समस्त महत्वपूर्ण अनुदेशों को पढ़ने से समझने एवं सहमति दशा की नीचे अंकित बटन पर दबाइए। यानी कि दोस्तों, अब ये देख सकते हैं आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री, मिनी आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री एवं सहायिकाओं के रिक्त पद हेतु संबंधित ग्राम सभा वार्ड यानी कि ग्राम क्षेत्रों के उस ग्राम सभा का एक शहरी क्षेत्र हेतु उसी वार्ड के निवासी होने चाहिए और वही आवेदन कर सकते हैं दोस्तों। जैसे आप अगर आवेदन करना चाहते हैं तो आपको यस के बटन पर क्लिक करना होगा, अगर आवेदन नहीं करना चाहते तो आपको नो के बटन पर क्लिक करना होगा। चलिए दोस्तों, हम आपको दिखाते हैं, हम यस के बटन पर क्लिक कर देते हैं। जैसे ही आप दोस्तों यस के बटन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक इस तरह का इंटरफेस सामने आ जाएगा। आप ये देख सकते हैं दोस्तों, आंगनबाड़ी बाल विकास। हम दोस्तों इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर हैं आंगनबाड़ी भर्ती की। जैसे ही दोस्तों आप स्क्रॉल स्क्रॉल करेंगे, अब आप पढ़ सकते हैं जिला व परियोजना द्वारा सर्च करें आंगनबाड़ी रिक्तियों की खोजें। यानी कि दोस्तों जो भी आपका जिला है, जनपद है, आपने सबसे पहले यहाँ पर वो सेलेक्ट करना है, भरना है। फिर आपका ब्लॉक, अगर आप ग्रामीण शहरी से हैं तो आपको ग्रामीण क्लिक क्लिक करना होगा, अगर आप शहरी क्षेत्र से हैं तो आपको शहरी क्लिक करना होगा। उसके बाद आपको अपना ग्राम सभा वार्ड नंबर आपने देखना है, वह भरना है, पद का नाम जो भी आपका पद है वह सेलेक्ट करना है और फिर आपको सर्च के बटन पर क्लिक कर देना है। चलिए दोस्तों, हम आपको दिखाते हैं। ये देख सकते हैं दोस्तों, उन्नाव उन्नाव ज़िले में जो उन्नाव ज़िला है दोस्तों, उसकी भर्ती है वह इस ज़िले में भर्ती आंगनबाड़ी की निकाली हुई है। तो दोस्तों हमने यहाँ पर उन्नाव ज़िला जो है सेलेक्ट कर लिया है। अब बात करते हैं इसके ब्लॉक की। इसमें ये ब्लॉक हैं, आप ये देख सकते हैं। यहाँ पर हम आपको दिखा रहे हैं, तो कोई भी मैं यहाँ पर ब्लॉक ले लेता हूँ। ठीक है दोस्तों, सफ़ीपुर हमने ये ब्लॉक ले लिया है। तो अब बात करते हैं, दो इसमें एक ग्रामीण से ग्रामीण है और एक शहरी है। मैं आपको ग्रामीण का दिखाता हूँ दोस्तों। ग्रामीण पर हम क्लिक कर देते हैं। उसके बाद इसमें इनके वार्ड खुलकर आ जाएंगे। इसमें दोस्तों ही वार्ड है, रहीमाबाद, मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। अब दोस्तों जो इसका पद का नाम है, कौन से पद पर यह भर्ती निकाली गई है दोस्तों, आप देख सकते हैं मिनी आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री की यह भर्ती निकाली गई है। इसमें यह पोस्टें हैं। अब दोस्तों इस पर क्लिक कर देते हैं। यहाँ पर जैसे आप क्लिक करेंगे फिर हम यहाँ पर आपको सर्च के बटन पर क्लिक कर देना है। चलिए दोस्तों हम क्लिक कर देते हैं। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आप यहाँ पर देख सकते हैं जो भी हमने इसमें सबसे पहले ये उन्नाव ज़िले में भर्ती निकाली हुई है। परियोजना ब्लॉक का नाम हमने सफीपुर ये सिलेक्ट किया था। अब दोस्तों जो इसका ग्राम है, ग्रामीणी है, वह हमने ग्रामीण सेलेक्ट किया था। ग्राम सभा इसका रहीमाबाद हमने इसमें सेलेक्ट किया था। अब दोस्तों पद का नाम है मिनी anganwadi bharti।
इस पद पर भर्ती निकाली निकली हुई है। अब दोस्तों विज्ञापन क्रमांक आप ये देख सकते हैं यहाँ पर ये वाला। अब दोस्तों विज्ञापन विषय advertisement for mini anganwadi workers, आप ये विज्ञापन भी देख सकते हैं दोस्तों किस विषय में यह विज्ञापन है। अब दोस्तों बात करते हैं इसकी आरंभ तिथि की, यह कब आरंभ हुई। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं 26 नवंबर 2021 में यह भर्ती निकाली गई थी। अब दोस्तों इसकी अंतिम तिथि की बात कर लेते हैं। यहाँ पर इसकी अंतिम तिथि है यानी कि 17 दिसंबर 2021 को यह भर्ती समाप्त हो जाएगी। आप इससे पहले आवेदन कर सकते हैं। अब दोस्तों ये आप देख सकते हैं क्रमांक, वार्ड नंबर और रिक्त आंगनबाड़ी केंद्र कोड, ये इसका केंद्र कोड है दोस्तों। रिक्त आंगनबाड़ी केंद्र का नाम हबीब नगर मिनी। अब दोस्तों इसकी श्रेणी है सामान्य है और उपश्रेणी लागू नहीं हुई है। कुल रिक्त इसमें दोस्तों यहाँ पर कुल रिक्त भर्ती एक है। अब दोस्तों हमने आपको लाइव दिखा दिया है, इस प्रकार आप भी अपने फ़ोन से देख सकते हैं। हमने आपको ये सिद्ध कर दिया है कि यह भर्ती जो निकली है कोई फर्जी नहीं है। अब रही मेरिट लिस्ट के बाद, तो आप कुछ ही दिनों में यानी कि दिसंबर के महीने में या फिर दिसंबर के महीने के बाद कभी भी इसकी जो मेरिट लिस्ट है वह निकाली जा सकती है। अब दोस्तों फर्जी जो खबरें चलती हैं उनको ध्यान मत दीजिए, जो भी सटीक महत्वपूर्ण जानकारी है उन पर ध्यान दीजिए, अच्छे से समझ सकेंगे। दोस्तों हमने आपको 101% बोला था, हमने आपको 101% जो है वह सिद्ध करके दिखा दिया है कि इसमें कोई भी फेक न्यूज़ नहीं है, बिल्कुल रियलिटी न्यूज़ है, हमने आपको यह दिखा दिया है। अब दोस्तों इस पर आपने अप्लाई के बटन पर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों अप्लाई के बटन पर आप क्लिक करेंगे तो आप आवेदन कर सकेंगे। दोस्तों यदि आपको हमारी दी हुई जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। दोस्तों इस चैनल के माध्यम से किसी भी प्रकार की भ्रमित नहीं किया जाता है, यहाँ पर सही और सटीक जानकारी आपको दी जाती है। तो दोस्तों यह थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। यदि जानकारी को लेकर आपके मन में कोई भी सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं, आपके सभी सवाल का जवाब दिया जाएगा। अब दोस्तों आपसे चाहते हैं इजाज़त और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।